कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए समकालीन हिंदी की प्रतिष्ठित लेखिका नीरजा हेमेन्द्र जी द्वारा लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है सूर्योदय। चांदनी घर से निकलकर अनमने ढंग से सड़क के किनारे किनारे चली जा रही थी। वो सामने की बहुमंजिली इमारत में घर की साफ सफाई, चूल्हा चौका इत्यादि का कार्य करती है। वो प्रतिदिन इसी प्रकार बिखरे से बाल, पुराने मैले से कपड़े पहने अनमने ढंग से कार्य पर निकलती है। उसका मन काम पर जाने का नहीं होता, किंतु माँ व पिता की डांट खाने के डर से उसे काम पर जाना पड़ता है। माँ करे भी तो क्या करे, यह उसकी मजबूरी है। इन अत्याधुनिक बहुमंजिली इमारतों के पीछे आठ दस झुग्गियों का समूह, उसी में एक कच्ची पक्की झोंपड़ी में चांदनी के माता पिता, तीन बहनें तथा एक भाई रहते हैं। पिता सड़क के किनारे पंचर साइकिल बनाने का काम करते हैं। उनकी कमाई से घर चलाना असंभव सा है। इस पर उनकी शराब पीने की लत ने घर की आर्थिक स्थिति एकदम जर्जर कर दी है। माँ तथा उसकी अन्य बहनें भी काम पर जाती हैं। घरों में चौका बर्तन तथा साफ सफाई का कार्य करती हैं। सबसे छोटा भाई जो चार वर्ष का है, वो काम तो नहीं करता, किंतु माँ के साथ ही जाता है। घर में उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। चांदनी प्रतिदिन छह बजे उठती है। घर के कार्य में माँ का हाथ बटाकर सात बजे तक घर से निकल पड़ती है। उसका मन काम पर जाने का नहीं होता, किंतु माँ प्रतिदिन काम पर भेजती है। महीना पूरा होने पर मालकिन से पैसे माँ लाती है। चांदनी की उम्र यद्यपि तेरह वर्ष की है, किंतु वो घर के कार्य, झाड़ू पोंछा, बर्तन, घर के अन्य छोटे मोटे कार्य कर लेती है। छह सात वर्ष की उम्र से ही काम जो करने लगी थी। पहले वो एक घर में कार्य करती थी, किंतु अब माँ ने उसे अन्य दो घरों में लगा दिया है। यही कारण है कि उसे इतनी सुबह काम पर निकलना पड़ता है। अनमने ढंग से चलते हुए अचानक उसकी दृष्टि रिक्शे से स्कूल जाते हुए बच्चों पर पड़ी। वो सोचने लगी कि ये बच्चे कैसे अच्छे अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहनकर विद्यालय जा रहे हैं। इन सब के पास किताबों का बैग, पानी की बोतल तथा टिफिन भी होता है। वो जहां काम करती है वहां उसने देखा है कि मालकिन कैसे अपने बच्चों के लिए प्रतिदिन स्वादिष्ट टिफिन तैयार करती हैं।
उसके माता-पिता क्यों नहीं उसे विद्यालय भेजते? क्या पढ़ने में बहुत पैसे लगते हैं? क्या उसके माता-पिता उतने पैसे नहीं खर्च कर सकते? विद्यालय जाते समय बच्चों को देख उसका आलस्य कहीं खो सा गया। उनके साथ उसका हृदय भी प्रफुल्लित अनुभव करने लगा। उन बच्चों को आपस में हंसते, बातें करते देख उसके होठों पर भी हल्की सी मुस्कुराहट तैर गई। अरे, उसे तो शीघ्र काम पर जाना है। उसने स्कूल जाते बच्चों की तरफ से अपना ध्यान हटाया और काम पर जाने के लिए तीव्र गति से अपने कदम बढ़ाए। चांदनी की दो बड़ी बहनों में से एक के ब्याह की चर्चा घर में माँ पिताजी कई दिनों से कर रहे थे। आज तो लड़के वाले आने वाले हैं। चांदनी की बहन भी कई घरों में काम करती है। माँ उधार के पैसे लाकर लड़के वालों के खाने पीने की तैयारी कर चुकी है। माँ पिताजी से कह रही थी कि दीदी का ब्याह हो जाने पर घर में पैसों की परेशानी होने लगेगी, दीदी का काम छूट जाएगा तथा जो पैसे दीदी कमा कर लाती है वो नहीं आएंगे। देखते देखते एक दिन दीदी का ब्याह हो गया। दीदी ससुराल चली गई। दीदी कितनी सुंदर लग रही थी शादी के लाल जोड़े में। दीदी ससुराल चली जाएंगी तो घरों में चौका बर्तन नहीं करना पड़ेगा। वहां तबीयत खराब होने पर भी काम पर जाने की व्यवस्था नहीं रहेगी। उसे सिर्फ घर में रहना होगा आराम से। माँ बापू की डांट व मार भी नहीं पड़ेगी। यह सोचते सोचते उसे अपनी जिंदगी कष्टप्रद लगने लगी। कितना काम करना पड़ता है, घर में भी बाहर भी। अक्सर माँ बापू में झगड़ा होता है, मार उसे व उसके भाई बहनों को खानी पड़ती है। कुछ दिनों बाद दीदी ससुराल से पहली बार घर आई। कितनी खुश थी वो। नए कपड़े, नई चूड़ियां, श्रृंगार का सारा सामान नया। दीदी बहुत सुंदर लग रही थी। दो चार दिनों बाद दीदी फिर ससुराल चली गई। वो सोचती कि उसका भी ब्याह हो जाए तो वो भी ससुराल चली जाए, इस गरीबी तथा कष्टप्रद जीवन से छुटकारा मिले। दिन व्यतीत होते रहे। एक दिन दीदी अचानक घर आ गई। माँ को भी दीदी के आने की सूचना नहीं थी। तभी तो माँ दीदी के आने से चौंक सी गई। माँ और दीदी की आपस में बातें होती रहीं। चांदनी काम पर निकल पड़ी। जब वो लौट कर आई तो माँ भी काम पर जा चुकी थी। उसने दीदी को ध्यान से देखा। दीदी उसे कुछ उदास सी लग रही थी। उसके चेहरे से पहले वाली प्रसन्नता कहीं गुम हो गई थी।
दो चार दिन रहने के बाद दीदी फिर ससुराल चली गई। चांदनी की वही दिनचर्या चलती रही। वो प्रतिदिन काम पर जाते समय विद्यालय जाते बच्चों को देखती और प्रसन्न होती। उसे वो दिन स्मरण हो आते जब वो छह सात वर्ष की रही होगी। माँ बापू ने उसे भी विद्यालय भेजने का प्रयत्न किया था। कुछ दिनों तक वो विद्यालय गई भी, किंतु बाद में जाना छोड़ दिया था। माँ उसको अपने साथ काम पर ले जाने लगी। उसे भी माँ के साथ काम पर जाना अच्छा लगने लगा। माँ ने उसे फिर से पढ़ाने का प्रयत्न नहीं किया। धीरे धीरे दीदी के ब्याह को आठ माह हो गए। वो आज अपनी माँ तथा बहन के साथ दीदी से मिलने उसके घर जाने वाली है। दीदी बहुत दिनों से घर नहीं आई है। वो बहुत खुश है। आज माँ ने काम से छुट्टी ले रखी है। वो भी काम पर नहीं गई है। वो अच्छे कपड़े पहनकर तैयार हो गई है। उसकी कल्पनाओं को मानो पंख लग गए हैं। वो सोच रही है, दीदी कैसे ससुराल में मज़े से रह रही होगी। उसे ना तो काम पर जाना पड़ता होगा, ना अभावों में रहना पड़ता होगा। माँ बापू की मार व डांट भी ना खानी पड़ती होगी। कुछ दिन बाद वो माँ व अपनी बहन के साथ दीदी की ससुराल पहुँच गई। यह क्या? यह तो उसकी झुग्गी झोंपड़ी की तरह की ही बस्ती है, जहाँ दीदी रहती है। टिन शेड के कच्चे कमरे में रखी एक ढीली चारपाई पर वो, माँ और उसकी बहन बैठ गए। दीदी घर में नहीं थी। दीदी की ससुराल के परिवार में पाँच सदस्य रहते हैं। वो सभी इसी एक छोटे से टूटे कमरे में रहते हैं। यह तो उसके अपने घर की तरह का ही घर है, जहाँ ना तो शौचालय है, ना पानी की व्यवस्था। थोड़ी देर में दीदी आ गई। दीदी को देखते ही उसके हृदय में आघात सा हुआ। दीदी भी माँ की तरह पुराने कपड़े पहने हुए थी। वो भी कदाचित घरों में चौका बर्तन का काम करने लगी थी। दीदी काम पर से ही आई थी। हमें देखते ही दीदी प्रसन्न हो गई। धुएँ वाले स्टोव पर चाय बनाते बनाते दीदी इधर उधर की बातें करती जा रही थी। दीदी ने यह भी बताया कि वो भी यहाँ घरों में काम करने लगी है। उसका भी आदमी मजदूरी करने जाता है। कभी काम ना मिलने के कारण घर में ही रहता है। शराब पीकर उसे मारता भी है। चांदनी के विचारों का प्रवाह तीव्र होने लगा। वो सोचने लगी कि दीदी की हालत ऐसी क्यों है? क्या उसकी पूरी ज़िंदगी इसी तरह कटेगी, दुख और अभावों में? उसके बच्चे होंगे तो क्या उनका जीवन भी इसी तरह का होगा? इन दुखों का अंत कभी नहीं होगा। वो जिन घरों में काम करने जाती है, वहाँ की महिलाएँ, बच्चे कितने सुखी हैं। उनके घरों में सुख आराम की सभी चीज़ें हैं। वो लोग संपन्न क्यों हैं?
शिक्षा, हाँ, वो पढ़े लिखे हैं, इसलिए ऑफिस में नौकरी करते हैं। उनका रहन सहन अच्छा है। पढ़ा लिखा होना ही उनके सुखी जीवन का रहस्य है। उसकी दीदी भी पढ़ी होती तो कहीं ऑफिस में काम करती, अच्छे घर में उसका ब्याह होता, वो भी मेम साहब की तरह सुखी रहती। उसे बचपन के वे दिन याद आने लगे जब माँ ने उसे विद्यालय भेजा था, किंतु उसने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी थी। अब उसे ज्ञात हो गया है कि अच्छा जीवन जीने के लिए शिक्षा की कितनी आवश्यकता है। तो क्या वो चौदह वर्ष की उम्र में अपनी शिक्षा प्रारंभ कर पाएगी? शायद ना भी कर पाए, किंतु वो अपने छोटे भाई बहनों को विद्यालय भेजेगी। वो आज ही माँ से कहेगी कि छोटी बहन को काम पर ना भेजे तथा भाई को भी विद्यालय भेजे। हम कुछ और अभावों में रहकर दिन व्यतीत कर लेंगे, इनको घरों में चौका बर्तन करने नहीं भेजेंगे। इन्हें पढ़ाना है, तभी पूरा जीवन आराम से व्यतीत होगा। चांदनी भाई बहनों की शिक्षा के लिए और मेहनत करेगी, संघर्ष करेगी, भविष्य में अपने बच्चों को भी शिक्षित करेगी। शिक्षा का महत्व चांदनी भली भांति समझने लगी है। अभी भी विलंब नहीं हुआ है। आखिर अंधकार के बाद ही तो सूर्य की स्वर्णिम किरणें प्रस्फुटित होती हैं। अभी आपने नीरजा हेमेन्द्र जी द्वारा लिखी बहुत ही सुंदर कहानी सुनी। आप मुझे आज्ञा दीजिए और कथा साहित्य से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।